बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन, pensioners और familypensioners की खिदमत में एक नई वीडियो लेकर हाजिर हैं। नाज़रीन गिरामी, गुज़श्ता रोज़ वफाकी काबीना ने बयासी इदारों, बयासी महकमों को चालीस महकमों में ज़म करने की मंजूरी दे दी है। तो नाज़रीन गिरामी, इस हवाले से बयासी इदारे चालीस इदारों में ज़म वफाकी काबीना में राइट साइजिंग की सिफारशात मंजूर कर ली गई हैं और इसी हवाले से पहले मरहले में छः वजारतों पर नफाज होगा। तो नाज़रीन गिरामी, आपको बताते चलें कि वफाकी काबीना ने उन्नीस सौ तिहत्तर के सिविल सर्वेंट एक्ट में दो बड़ी तरमीम कर दी हैं। तो नाज़रीन गिरामी, इदारों की राइट साइजिंग के हवाले से जो बेशतर इदारों को हुकूमत बंद करने जा रही है। तो नाज़रीन गिरामी, इस हवाले से आज की ये छोटी सी वीडियो मुल्क भर के जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनके लिए इंतहाई अहम होने वाली है। सो आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने इस छोटी सी वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। तो चलते हैं वीडियो की डिटेल की जानिब। तो नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप जानते हैं कि गुज़श्ता दो तीन सालों से वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें इस तरह के इकदामात उठा रही हैं जिससे नौजवान नस्ल में जो सरकारी नौकरी हासिल करने की जो ख्वाहिश है उसकी हौसला शिकनी की जा रही है। क्योंकि नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आपको पता है कि आए दिन कोई ना कोई सरकारी मुलाजमीन के हवाले से हुकूमत कोई ना कोई तरमीम कर देती है। जैसा कि अगर सूबा पंजाब की बात की जाए तो सूबा पंजाब में लीव इनकैशमेंट को ख़त्म कर दिया गया है और इसी तरह रूल सत्रह ए की बात की जाए तो रूल सत्रह ए को भी ख़त्म कर दिया गया है, जिस जिससे दौरान सर्विस वफ़ात की सूरत में सरकारी मुलाजिम के लवाहिकीन यानी कि सरकारी मुलाजिम के बच्चे या उसकी बेवा को जॉब दी जाती थी उसे भी ख़त्म कर दिया गया है। और इसी तरह जैसा कि नाज़रीन गिरामी आपको पता है कि हुकूमत सरकारी मुलाजमीन और pensioners के हक पर जो डाका डालने जा रही है पेंशन इस्लाहात की सूरत में, और इन्हीं सारी सूरत हाल के पेश नज़र आजकल जो वफाकी वज़ारत आजकल जो वफाक में वफाकी वज़ारतों, डिवीज़न और महकमों को और महकमों की राइट साइजिंग की जा रही है, यानी कि कुछ महकमों को ख़त्म करने की पॉलिसी बनाई जा रही है। तो नाज़रीन गिरामी, पहले मरहले में पाक पी डब्ल्यू डी और जो यूटिलिटी स्टोर्स का महकमा है उसे ख़त्म करने का अंदिया दे दिया गया है हुकूमत की जानिब से। तो नाज़रीन गिरामी, इस हवाले से गुज़श्ता रोज़ वफाकी काबीना का इजलास मुनअकिद हुआ। तो नाज़रीन गिरामी, वफाकी काबीना के इजलास में वज़ीर ख़जाना की सरबराही में कायम इदारा जाती इस्लाहात के लिए कायम की गई काबीना कमेटी बराए राइट साइजिंग की तजावीज़ को मंज, की मंजूरी दे दी गई है। नाज़रीन गिरामी, इदारों, वज़ारतों या महकमों की राइट साइजिंग के लिए एक कमेटी कायम की गई है जिसकी सरबराही वज़ीर ख़जाना को दी गई थी। तो नाज़रीन गिरामी, उस कमेटी ने वज़ीर आज़म की सरबराही में वफाकी काबीना के इजलास में इदारों या वज़ारतों या महकमों की राइट साइजिंग के हवाले से अपनी तजावीज़ पेश की हैं गुज़श्ता रोज़। तो नाज़रीन गिरामी, उन तजावीज़ की वफाकी काबीना की जानिब से मंजूरी दे दी गई है। तो नाज़रीन गिरामी, इन सिफारशात की रोशनी में पहले मरहले में छः वज़ारतों पर कमेटी की सिफारशात का नफाज होगा और इन वजारतों के बयासी सरकारी इदारों को ज़म और तहलील करके चालीस ऐसे इदारों में तब्दील किया जाएगा। नाज़रीन गिरामी हुकूमत के इस इकदाम के तहत तकरीबन डेढ़ लाख जो ग्रेड एक से ग्रेड सोलह की असामियाँ हैं, वो ख़त्म कर दी जाएंगी। तो नाज़रीन गिरामी इस हवाले से इन वजारतों के जो बयासी सरकारी इदारे हैं, उन बयासी इदारों को ज़म करके, उनकी राइट साइजिंग करके उनको चालीस इदारों में तब्दील कर दिया जाएगा। यानी कि जो बयालीस इदारे हैं वो ख़त्म कर दिए जाएंगे। तो नाज़रीन गिरामी मुतासर होने वाले मुलाजमीन के मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कमेटी कायम कर दी गई है। तो नाज़रीन गिरामी जो बतालीस इदारे फ़ारग किए जाएंगे, वहाँ पर काम करने वाले जो सरकारी मुलाजमीन हैं, उनके जो मुफादात हैं, उनका जो फ्यूचर है, उसे सिक्योर करने के लिए हुकूमत की जानिब से एक कमेटी कायम कर दी गई है। तो नाज़रीन गिरामी इसी सारी सूरत हाल के पेश नज़र अगर सिविल सर्वेंट एक्ट उन्नीस सौ तिहत्तर की बात की जाए तो गुज़श्ता रोज़ उन्नीस सौ तिहत्तर का जो सिविल सर्वेंट एक्ट है उसमें भी तरामीम कर दी गई हैं। तो नाज़रीन गिरामी उन्नीस सौ तिहत्तर के एक्ट में या उन्नीस उन्नीस सौ तिहत्तर का जो कानून है उसमें जो तरामीम की गई हैं, तो नाज़रीन गिरामी ये अमेंडमेंट्स पाक पी डब्ल्यू में काम करने वाले मुलाजमीन के हवाले से की गई थी। तो नाज़रीन गिरामी अगर इन अमेंडमेंट्स की बात की जाए तो ओवरऑल ये तमाम महकमों, जिन महकमों की राइट साइजिंग की जा रही है, उन तमाम महकमों और वहाँ पर काम करने वाले तमाम सरकारी मुलाजमीन पर लागू की जाएंगी। तो उन्नीस सौ तिहत्तर के एक्ट के सेक्शन टू में एक तरामीम कर दी गई है और उसके अलावा उन्नीस सौ तिहत्तर के कानून में एक और रूल ऐड कर दिया गया है। तो नाज़रीन गिरामी इसके सेक्शन टू में तब्दीली कर दी गई है, अमेंडमेंट कर दी गई है। Section two double H severance package means financial compensation duly notified by the Finance Division for the purpose of section 2C of the Act. तो नाज़रीन गिरामी इस रूल में amendment of section 11 of the Act, यानी कि इस रूल में 11 सी का एक सेक्शन ऐड किया गया है और इस रूल में एक और सेक्शन ऐड किया गया है H C consequences of abolition और रिस्ट्रक्चरिंग और reorganisation of a division department और ऑफिस एक्सेट्रा, जिसका मतलब है कि ऐसा कोई भी फ़ैसला होगा किसी भी महकमे, डिपार्टमेंट या दफ्तर की रिस्ट्रक्चरिंग का, रीऑर्गेनाइजेशन का, यानी कि राइट साइजिंग का, या उसकी तंजीम नौ का, या उस महकमे में किसी भी किस्म की किसी तरामीम का, तो उसका जो हतमी फ़ैसला होगा वो वफाकी काबीना करेगी। और इसके अलावा वफाकी काबीना की जानिब से अगर कोई फ़ैसला कर लिया जाता है तो उस फ़ैसले के तहत जो वहाँ पर काम करने वाले मुलाजमीन हैं उनके लिए एक सवीरेंस पैकेज एक सवीरेंस पैकेज दिया जाएगा उन मुलाजमीन को। यानी कि आसान अल्फाज में वहाँ पर काम करने वाले उस महकमे, उस दफातर, उस वजारत में काम करने वाले मुलाजमीन की माली को माली इमदाद दी जाएगी। और इस पैकेज के हवाले से बड़ी खबर ये है कि जो पैकेज गवर्नमेंट की जानिब से, हुकूमत की जानिब से, यानी कि वफाकी काबीना की जानिब से मुलाजमीन को दिया जाएगा, मुलाजमीन के लिए वो पैकेज को, उस पैकेज को कबूल करना लाजमी होगा।
और दूसरी जानिब अगर सरकारी मुलाजिम वो पैकेज कबूल नहीं करता तो नाज़रीन गिरामी अगर सरकारी मुलाजिम जो हुकूमत की जानिब से दिए जाने वाले पैकेज को कबूल नहीं करता तो फिर उस मुलाजिम की जो नौकरी है उस नौकरी ख़त्म कर दी जाएगी और उसे हुकूमत की जानिब से कोई माली इमदाद नहीं दी जाएगी, यानी कि हुकूमत की जानिब से उसे फ़ारिग कर दिया जाएगा। तो नाज़रीन गिरामी इस हवाले से हुकूमत का कहना है कि किसी भी वज़ारत, डिवीज़न और इदारे के ख़ात्मे पर हुकूमत वहाँ पर काम करने वाले मुलाजमीन की माली मुआवनत करेगी। और इसी तरह वफाकी काबीना का कहना है कि जिस सरकारी मुलाजिम को माली पैकेज दिया जाएगा वो उसे लाजमी कबूल करेगा। और इसी तरह हुकूमत का वफाकी काबीना का कहना है कि जो पैकेज सरकारी मुलाजमीन को हुकूमत की जानिब से दिया जाएगा उस पैकेज पर एतराज़ की सूरत में वज़ीर आज़म की तश्कील करदा कमेटी को दरख्वास्त देना होगी। यानी कि हुकूमत की जानिब से राइट साइजिंग किए जाने के बाद जिन सरकारी मुलाजमीन को जो माली इमदाद, माली पैकेज दिया जाएगा, अगर उस पैकेज पर किसी सरकारी मुलाजिम को एतराज़ होता है तो एतराज़ की सूरत में वज़ीर आज़म की जो तश्कील करदा कमेटी है उसको दरख्वास्त देना लाजमी होगी। यानी कि एक मुलाजिम जिसको वो पैकेज दिया जाएगा, अगर उसे किसी किस्म का कोई एतराज़ है उस पैकेज पे तो वो वज़ीर आज़म की कायम करदा कमेटी को दरख्वास्त दे सकता है। तो नाज़रीन गिरामी इन तमाम तर तरामीम की जो तरामीम की गई हैं, इन तमाम तर तरामीम की हतमी मंजूरी इस हफ्ते वफाकी काबीना इजलास में दी जाएगी। वेल तो नाज़रीन गिरामी ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो हाजिर होते हैं एक नई वीडियो लेकर। अल्लाह हाफिज़।